राम राम दोस्तों आप सभी का मेरे यूटूब चैनल पे स्वागत है आशा करती हूँ कि आप सब खीक होंगे आज मैं धनिया टमाटर प्याज की चट्नी बनाने जा रही हूँ इसके लिए मैंने तीन टमाटर, दो प्याज, धनिया, लैसुन, तीन हरी मिर्ची और अद्रक का टुकडा लिया है इनको सभी को मैंने दुलाई कर लिया है अब मैं इनको काटके जार में डाल लूँगी अभी मैंने ये जार में डाल लिए, अभी मैं इसमें नमक डालूँगे, नमक आप स्वादनुसार डाले अभी मैं इसको ग्राइंड कर लूँगे अभी ये चटनी बन चुकी है, अब मैं इसको आपको कटोरी में निकाल के दिखाती हूँ इसका कितना अच्छा कलर आया है चटनी को मैंने कटोरी में निकाल लिया है इसको आप एक बार जरूर प्राइ करें, ये बहुत ही आसान सी है और इसका कलर देखो कितना अच्छा आया है, खाने में ये बहुत ही टेस्टी चटनी है आप इसको समोसूं के साथ, पकोडूं के साथ, शेंडवीच के साथ, जैसे चाए खा सकते हो रोटी और लसी के साथ खाएंगे तो इसका मज़ा कुछ अलगी है अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें